हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम लेकर आए हैं बहुत ही कमाल के kitchen tips. तो फ्रेंड्स, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन टिप में देखते हैं, बच्चों को किसी विशेष आकार का सैंडविच चाहिए, चाकू की बजाय पिज़्ज़ा कटर का उपयोग करें, इससे आप मनचाही आकार पा सकते हैं। और टू नंबर में बचे हुए पिज़्ज़ा या नान को गर्म करने से यह सूख सूखा और बेस्वाद हो जाता है। माइक्रोवेव में पिज़्ज़ा स्लाइस को गर्म करते समय साथ में एक कप पानी रखें ताकि उसकी ताजगी बरकरार रहेगी। और थ्री नंबर में चीज़ केक या पनीर जैसे नरम खाद्य पदार्थों को चाकू के बजाय डेंटल फ्लैश के साथ काटने की कोशिश करें, इससे वे अच्छे से कटेंगे। और फोर नंबर में केक को अच्छे से काटने के लिए गर्म पानी में डूबा हुआ चाकू इस्तेमाल करें। चाकू को पहले पोंछें और फिर केक काटें। हर स्लाइस के लिए दोहराएँ। और फाइव नंबर में गुई फ्री फीजी ब्राउनी बहुत ही स्वादिष्ट होती है, लेकिन इन्हें साफ सुथरे चौड़े पीस में काटना किसी सपने जैसा हो सकता है। अपने धातु वाले चाकू की बजाय एक प्लास्टिक चाकू का उपयोग करके आपको इस इसके साफ सुथरे पीस मिलेंगे। और नेक्स्ट टिप है सिक्स नंबर, आपने कचरेदान को ताज़ा रखने के लिए उसे पहले धोएँ और सुखाएँ, फिर उसके तल पर कुछ बेकिंग सोडा छिड़कें। और नेक्स्ट टिप है हमारा सेवन नंबर, लकड़ी के चॉपिंग बोर्ड की सफाई करनी है। बेकिंग सोडा और सिरका के मिश्रण को पूरे बोर्ड में फैला दें, इसे 30 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर एक न, एक चमकदार नया बोर्ड पाने के लिए स्क्रब करें। और नेक्स्ट टिप है एट नंबर टिप, यदि आपके चॉपिंग बोर्ड पर किसी चीज़ का दाग है तो इन पर नमक, पानी और बेकिंग सोडा का पेस्ट बनाकर डालें, ब्रश से स्क्रब करें और इसे सूखने दें। तो बहुत ही अच्छा टिप है फ्रेंड्स, इसका प्रयोग ज़रूर करिएगा। और नेक्स्ट टिप की ओर चलते हैं, देखते हैं नाइन नंबर टिप में अपने ब्लेंडर को साफ करना मुश्किल हो सकता है। आधे ब्लेंडर जार को गर्म पानी से भरें और उसमें डिश वॉशर की कुछ बूंदें डालें, इसे कवर करें और इसे 10 से 15 मिनट सेकेंड के लिए छोड़ दें। और नेक्स्ट टिप है टेन नंबर टिप, अपने फूड प्रोसेसर, ब्लेंडर या किसी और उपकरणों के किनारों तक कड़ी सफाई के लिए एक पुराने बच्चे के टूथब्रश का उपयोग करें। सिपी कप जैसी छोटी जगहों के लिए कॉटन स्वैब चुनें। और नेक्स्ट टिप देखेंगे इलेवन नंबर टिप में, यदि आपके पास बर्फ़ का ठंडा पानी नहीं है तो कोई बात नहीं, पालक या मटर को पकाते समय बस एक चुटकी बेकिंग सोडा डालें, पालक और मटर का गहरा रंग बना रहेगा। तो बहुत ही अच्छा टिप है फ्रेंड्स, इस का प्रयोग ज़रूर करिएगा। इससे आपका मटर और जो भी हरी सब्जियाँ हैं उसका कलर एकदम बरकरार रहता है। और नेक्स्ट टिप देखेंगे ट्वेल्व नंबर टिप में, राजमा या छोले बनाना चाहती हैं लेकिन रात भर उन्हें भिगोना भूल गए हैं, बस उनको उबलते पानी में डालें, ढक्कन के साथ कवर करें और एक या दो घंटे के लिए छोड़ दें। जैसे और जैसे आप उन्हें बनाती हैं बिल्कुल वैसे ही बनाएं, आपका छोले या राजमा बहुत ही टेस्टी बनेगा। और नेक्स्ट टिप देखेंगे थर्टीन नंबर टिप में, बिना दरार के उबले हुए अंडे पाने के लिए उबलते पानी में थोड़ा सा नमक डालें, तब उन्हें सीधे ठंडे पानी में डाल दें ताकि योक अंडे का अंदर का हिस्सा को मलिनकरण होने से बचाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा टिप है ये। और नेक्स्ट टिप देखेंगे फोर्टीन नंबर टिप में, आपने करी में बहुत ज़्यादा नमक डाल दिया, हम में से सबके साथ ऐसा होता है। आप इसमें से किसी भी चीज़ को जैसे कि आलू, ब्रेड या गेहूँ के आटे की बॉल्स बनाकर कढ़ी में डाल सकते हैं। उन्हें आधे से आधे घंटे से एक घंटे के लिए कढ़ी में डाल दें और फिर कढ़ी परोसने से पहले उन्हें निकाल लें। आपका जो भी नमक ज़्यादा होगा एकदम बढ़िया से मीडियम हो जाएगा। और नेक्स्ट टिप देखेंगे फिफ्टीन नंबर टिप में, पालक उबालने के बाद अपना रंग खो देता है। इससे बचने के लिए पालक को उबलने के तुरंत बाद पाँच मिनट तक बर्फ़ के ठंडे पानी में डाल दें, एकदम उसका कलर बरकरार रहेगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, और कमेंट करके बताइएगा कौन सा टिप सबसे बेस्ट लगा। Thanks for watching my video. Bye bye, take care.